नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल technical MCQ में। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर आप लोगों के लिए टेक्निकल की क्लास चल रही है। इससे पहले हमने चार क्लास को जो है कवर कर चुका है। अगर आपने नहीं देखी है तो यहाँ आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी। और आज जो होने वाली हमारी जो क्लास है वो है पांचवी क्लास, ठीक है। तो चलिए हम जल बिना टाइम वेस्ट करते हुए जो हमने आपको एक क्वेश्चन दिया था चौथी क्लास में हंड्रेड नंबर का, वो क्या था, वो आपसे हमने पूछा था कि विभिन्न प्रोफाइल को काटने के लिए किस धातु काटने वाली साग का उपयोग किया जाता है। Metal cutting size use for cutting different profile. तो ये क्वेश्चन आपसे हमने पूछा था, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर पूछा था। तो यहाँ जो राइट आंसर है अब मैं आप बत, को आपको लोगों को जो है बताना है मुझे। तो ये जो है ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, जितने लोगों ने भी बताया है कंटूर बैंड सा, यहाँ पर राइट आंसर है हंड्रेड क्वेश्चन का। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन होने वाला है वो क्या है ये देख लेते हैं हम बिना टाइम वेस्ट करते हुए। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब का बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आपको समय समय पर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। तो चलिए आप लोगों को तीन से चार सेकंड मिलेंगे हर क्वेश्चन के जवाब देने के लिए। तो what is the reason for scratch produce on filed surface, file वाली सरफेस पर खरोंच चिप्स के उत्पादन का कारण क्या है, मतलब किस कारण से खरोंच पैदा होती है, यह है आपसे क्वेश्चन एक सौ एक बार। तो चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो तीन सेकंड मिलेंगे आपको हर क्वेश्चन के लिए, फिर उसके बाद मैं राइट आंसर बताऊंगा। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए पिनिंग, मतलब उसमें धातु के कारण फंस जाएंगे जिसके कारण खरोंच पैदा होगी। Option A pinning right answer है। एक सौ दो का क्वेश्चन यानी वन हंड्रेड टू क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देख लीजिए। इस छेनी का नाम क्या है, ये जो आपको दिखाई गई छेनी है इसका नाम क्या आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर क्या होगा मुझे जल्दी से बता दें। यहाँ एक सौ दो क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, जितने भी लोग मुझे वेब चीजल बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि चेन ड्रिलिंग ये हो रही है, चेन ड्रिलिंग की गई है और चेन ड्रिलिंग के बाद धातु हटाने के लिए हम किस चीजल का प्रयोग करते हैं, वेब चीनी यानी वेब चीजल। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्यों हथौड़े के चेहरे पर थोड़ी उत्तलता दी जाती है, why silent convexity is given on the face of the hammer, मतलब कि क्यों दी जाती है। मैं आपको बताता हूँ क्या है उत्तलता। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर थोड़ी सी कॉन्वेक्सिटी बनाई गई है, ये थोड़ा सा कन्वेक्स थोड़ा घुमावदार बनाया गया है ना गोलाई में, तो ये क्यों है, क्यों बनाया गया है, ये आपसे पूछा है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ये रहे आपके चार ऑप्शन एक सौ तीन क्वेश्चन के लिए। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड, ये चार आंसर है आपके, सॉरी ऑप्शन है आपके सामने, बताइए राइट आंसर क्या होगा। एक सौ तीसरे number question one one zero three question का क्या आंसर होगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर जितने लोग ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही है, to avoid digging of the edge, किनारे की खुदाई से बचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends one hundred four, what is the name of hammer, इस हथौड़े का नाम क्या है। तो बताइए फ्रेंड्स इस हथौड़ा जो आपको दिखाई दे रहा है इसका नाम क्या है। पहले आप चित्र को ध्यान से देख लें, उसके बाद मुझे राइट आंसर बताएं कि इस हथौड़े का नाम क्या है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो हथौड़ा होता है उसकी जो पहचान होती है वो हैमर के और से की जाती है कि हैमर के किस ओर पेन है। अगर क्रॉस में है तो क्रॉस है, अगर स्ट्रेट में है तो स्ट्रेट है। तो यहाँ आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे जो हैमर का हैंडल उसके क्रॉस में है, तो कौन सा हैमर हुआ ये, cross peen hammer, option C बिल्कुल करेक्ट है। 105वां क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिए। चिपिंग करते समय छेनी के अक्ष और जॉब की सतह के बीच का कोण का नाम क्या है, ये आपको बताना है। तो चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा 105वें क्वेश्चन का। तो यहाँ जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, मतलब एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, ठीक है, मतलब जो झुकाव का कोण है, मतलब ये आपका ये जो छेनी इस टाइप के बना देता हूँ, ये ये टाइप का ये जो हो गया ये, और वो बोल रहा है चिपिंग करते हैं छेनी के अक्ष, ये छेनी का अक्ष ये हो गया आपका, और जॉब की सतह के बीच का कोण, इन दोनों के बीच का कोण, ये कोण आपसे पूछा इंक्लिनेशन, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। तो चलिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो गया है। एक सौ छठवें क्वेश्चन पे, मतलब 106 क्वेश्चन क्या है, धातु की वह प्रॉपर्टी क्या है जो टूटने से पहले कोई स्थायी विकृति की अनुमति नहीं देती है। तो बताइए what is the property of metal the permits no permanent distortion before breaking. तो बताइए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए में टेनासिटी, हार्डनेस, ब्रिटलनेस या टफनेस। तो यहाँ जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन सी ब्रिटलनेस। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सौ सातवां क्वेश्चन है, गहराई माइक्रोमीटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है। एक आपको सामने एक फिगर आया है, अब इसमें एक्स दो दर्शित भाग है, उसका नाम के पहले तो आप इसे ध्यान से देख लें। अब मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ, ये रहे आपके सामने ऑप्शन, बताइए राइट आंसर क्या होगा। एक सौ सातवां क्वेश्चन है ये। तो यहाँ जो राइट आंसर है फ्रेंड मैं आपको बता दूँ, ये है लॉक, इसे बोलते हैं लॉक, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन, ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, लॉक जो है वो राइट आंसर है, ऑप्शन बी। चलिए यहाँ पे लॉक कर देते हैं, मतलब रीडिंग लेना उसके बाद लॉक कर देते हैं वहाँ पे। एक सौ आठवां क्वेश्चन है, क्यों हैंड टेप लीड पर चैम्पर किए जाते हैं, why the hand tape are chamfered at the lead. बताना है आपको राइट आंसर क्या हो सकता है, ध्यान से समझने की कोशिश करें एक सौ आठवें क्वेश्चन को। चैम्परिंग क्यों करते हैं हम टेप लीड पर, हैंड टेप लीड पर। तो यहाँ जो राइट आंसर है फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन ए एलाइन के लिए, मतलब एक सीध में जाने के लिए, एलाइनिंग करने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सौ नौवां क्वेश्चन आपके सामने, what is the name of drilling machine, इस ड्रिलिंग मशीन का क्या नाम है। तो यहाँ आपको मिलती है, ये रही आपके सामने एक ड्रिलिंग मशीन, ये आपको बताना है ये कौन सी ड्रिलिंग मशीन है। ये आप पहले ध्यान से देख लीजिए ड्रिलिंग मशीन का जो है आप देख लिया होगा आपने, फिगर देख लिया होगा आपने। तो चलिए आप बताइए राइट आंसर क्या होगा। ये रहे आपके सामने चार options, pillar drilling machine, gang drilling machine, bench drilling machine या फिर रेडियल ड्रिलिंग मशीन। एक सौ नौवां क्वेश्चन है ये। ऑप्शन ए राइट आंसर है यहाँ पर, पिल्लर ड्रिलिंग, क्योंकि पिल्लर टाइप है ना, पिल्लर पे बनी हुई है ना ये पूरी। देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये जो बना है पूरा एक पिल्लर ही है ना, तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा ये जो बताएगा, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ इसे। ये जो बना गया पूरा एक पिल्लर है, पिल्लर पे तो पिल्लर टाइप हो गई, ठीक है। चलिए एक सौ दसवां क्वेश्चन आपके सामने, ये जो गलत क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन गलत मिसप्रिंट हुए, एक सौ दसवां और एक सौ ग्यारहवां, तो हम इसे स्किप करते हैं। एक सौ ग्यारहवां नहीं, एक, एक सौ, एक सौ दसवां है और एक आगे आएगा आपके सामने, क्योंकि इनकी रीडिंग ही गलत दी है। What is the accuracy of vernier bevel protractor, vernier bevel protractor की सटीकता क्या है, चलिए बताइए। एक, एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, सभी लोगों को पता होना चाहिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन से बिना डाउट के। पाँच मिनट। चलिए एक सौ बारहवां क्वेश्चन का इस बन, ये भी गलत है, ये क्वेश्चन मैं आपको बोल रहा था, दो क्वेश्चन गलत है क्योंकि इसकी जीरो रीडिंग नहीं पता है हमें, तो राइट आंसर इसके हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि जीरो रीडिंग सही नहीं है इस पर। क्यों सतह प्लेटों तनाव मुक्त अच्छी कास्ट आयरन से बने होते हैं? Why surface plate are made of stress relieved good quality cast iron. तो चलिए राइट आंसर बताइए, क्या कारण है तनाव मुक्त का अच्छी कास्ट आयरन से बने क्यों होते हैं, मतलब क्यों जो सतह प्लेट मतलब क्या हुआ आपका सरफेस प्लेट तनाव मुक्त क्यों बने होते हैं कास्ट आयरन से, क्या है उसकी क्वालिटी क्या है, ये आपको बताना है एक सौ तेरहवें क्वेश्चन पे। ऑप्शन सी जितने भी लोग मुझे बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ जो राइट आंसर होगा वो होगा option C, to prevent distortion, विकृति को रोकने के लिए। एक सौ चौदहवां क्वेश्चन आपके सामने, what is the main advantage of adjustable parallel block, समायोज्य समानांतर ब्लॉक, एडजस्टेबल पैरेलल ब्लॉक का मुख्य लाभ क्या है? तो चार ऑप्शन आपके सामने, विभिन्न कोण निर्धारित करने के लिए, विभिन्न गहराई निर्धारित करने के लिए, या फिर विभिन्न लंबाई में निर्धारित करने के लिए और विभिन्न ऊंचाइयां भी निर्धारित करने के लिए। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा एडजस्टेबल पैरेलल ब्लॉक, बताइए एक सौ चौदहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो सकता है, गेस कीजिए। तो यहाँ जो फ्रेंड्स राइट आंसर है वो होगा, क्या होगा बताइए, जल्दी बताइए। यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, विभिन्न ऊंचाइयां निर्धारित करने के लिए, टू सेट डिफरेंट हाइट। चलिए जितने लोगों ने बताया बिल्कुल सही है आप। Which part of universal surface gauge is used to set scriber at required position exactly? तो बताइए यूनिवर्सल सरफेस गेज के किस भाग का उपयोग आवश्यक सही पोजीशन पर स्क्राइबर सेट करने के लिए किया जाता है? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, snug, guide pin, rocker arm या फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू।
तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा एक सौ पंद्रहवें क्वेश्चन का? यहाँ जो राइट आंसर है वो है option D, fine adjustment screw. ठीक है फ्रेंड्स, तो यूनिवर्सल सर्फेस का किस भाग का उपयोग आवश्यक सही पोजीशन पर स्क्राइबर को सेट करने के लिए किया जाता है? फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू का किया जाता है। एक सौ सोलहवां क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा आपके सामने। एक मीटर को मिलीमीटर में बदलिए, मतलब आप ये मान के चलिए कि एक मीटर बराबर कितने एम एम के बराबर होता है। चलिए बताइए, बहुत ही सरल क्वेश्चन। तो यहाँ जितने भी लोग मुझे बता रहे हैं ऑप्शन सी वो बिल्कुल करेक्ट है, एक हज़ार एम एम होते हैं एक मीटर में। याद रखिएगा एक मीटर में आपके कितने होते हैं, एक हज़ार एम एम। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the name of V block? ये जो आपके सामने एक फिगर दिखाया गया है वी ब्लॉक का, इसका नाम क्या है? तो ये आपके सामने पहले तो मैं चार ऑप्शन लेके आऊँ। ये रहा आपके सामने, पहले इसे देख लीजिए, फिगर को देख लीजिए, उसके बाद चार ऑप्शन आपको दिख ही रहे हैं। बताइए राइट आंसर क्या होगा। एक सौ सत्रहवां क्वेश्चन। तो यहाँ फ्रेंड्स मैं बता दूँ, यहाँ पे देखिए मैं इसको किस प्रकार से देखते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। देखिए इसे बोलते हैं लेवल, इसे बोलते हैं लेवल, इसे बोलते हैं ग्रुप्ड। तो आप इसको किस प्रकार बोलेंगे? सिंगल, इसमें लेवल कितने हैं? एक ही लेवल है ना। सिंगल लेवल ग्रुप कितने हैं? एक, ये दो। तो single level double group group V block. तो अब आपको ऑप्शन में जाना है, देखते हैं अपना ऑप्शन में कहाँ लिखा single level double group V block. तो ऑप्शन बी में ही दिया गया है single level double group V block. तो देखिए आप single level double group V block, right answer क्या हो गया? ऑप्शन बी, ए से पहचानते हैं इसे। एक सौ अठारहवां क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन सेट के एक्स रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? ये जो आपको एक्स के रूप में दर्शित गया है, यहाँ पे बताना है आपको इसका नाम क्या है। बड़ा ही सरल है। चलिए बताइए एक्स के रूप में जो दर्शाया गया है वो क्या है? तो मैं आपको बता दूं, ये जो पार्ट है ना, ये हेड, ये कौन सा स्क्वायर हेड का ये कौन सा पार्ट है जो आपको ध्यान से देखना है। फिर उसके बाद में राइट आंसर मुझे बताना है, ध्यान लगा कर बताएँ। एक जिसने स्क्वायर हेड को देखा होगा वो बता देगा क्या है। एक सौ अठारहवां क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ, एक सौ अठारहवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी स्क्राइबर। यहाँ पे नॉब स्क्राइबर लगा होता है लाइन खींचने के लिए, यहाँ पर आपने देखा होगा। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी स्क्राइबर। चलिए एक सौ उन्नीसवां क्वेश्चन आपके सामने, राउंड बार के केंद्र को खोजने के लिए किस कैलिपर का उपयोग किया जाता है? Which caliper is use to find the centre of round bar. बड़ा ही सरल क्वेश्चन है, कोई भी बता देगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो राइट आंसर में ज़्यादा समय ना लगाते हुए हम बता देते हैं राइट आंसर है ऑप्शन बी जेनी कैलिपर। चलिए एक सौ बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, दिया छेनी में ए से चिन्हित भाग कोण का नाम बताइए, या फिर अल्फा से जो चिन्हित किया गया है उसका नाम बताना है आपको सिंपली। ऊपर में आपसे यही पूछा गया था और राइट आंसर आपने सही बताया था, तो अब बताइए राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। एक सौ बीसवां क्वेश्चन पे आ गए हैं हम। एक सौ बीसवां क्वेश्चन का जितने भी लोग मुझे बता रहे हैं निकासी कोण या फिर क्लियरेंस एंगल, वो बिल्कुल जो है सही है।
क्लियरेंस एंगल है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन 121 पे आ गए हैं। घुमावदार ग्रुप्स को काटने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है? Which chisel use for cutting curved groups. तो बताइए ग्रुप्स को अगर आपको काटना हो तो आप किस छेनी का उपयोग करेंगे? एक सौ इक्कीसवां क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है। राइट आंसर है ग्रुप के लिए आपको हाफ राउंड नोज छेनी का प्रयोग किया जाएगा। घुमावदार आयल ग्रुप्स को काटने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो ग्रुप्स ही होते हैं ना, हाफ राउंड नोज चीजल। तो एक सौ इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, half round nose chisel. चलिए एक सौ बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने, मार्किंग उद्देश्य के लिए उपयोग किए जाने वाले हथौड़े का वजन क्या है? अब आपसे पूछा है मार्किंग करते समय जो हैमर प्रयोग किया जाता है उसका वजन कितना होता है। चलिए दो आपके सामने ऑप्शन ये है, दो सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम, और दो ऑप्शन आपको ये मिल रहे हैं तीन सौ ग्राम या साढ़े चार सौ ग्राम। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा एक सौ बाईसवें क्वेश्चन का। तो जितने भी लोग मुझे बता, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में आ चुका है, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट I am P में बता देता हूँ। चलिए राइट आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन बी जितने भी लोग बताए 250 ग्राम बिल्कुल सही। कभी आपको कन्फ्यूजन ये होती है कि सर कई में ये 100 ग्राम दिया है और कई ये 250 ग्राम दिया है, तो मैं आपको बता दूं अगर 100 ग्राम और 250 ग्राम आ रहा है, दोनों ही आ रहे हैं, तो आप 250 ग्राम को चूज़ करके आ जाना, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा 250 ग्राम। चलिए एक सौ तेईसवां क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं हम जल्दी से। ये रहा आपके सामने, विकर्ण फाइलिंग के अनुचित तरीके का प्रभाव क्या है? क्रॉस फाइलिंग करेंगे, तिरछे में करेंगे तो आपका क्या होगा, ये बताना, ये पूछ रहा है आपसे। एक सौ तेईसवां क्वेश्चन, राइट आंसर क्या है मुझे बताइए। तो यहाँ जो राइट आंसर है एक सौ तेईसवें क्वेश्चन का वो है ऑप्शन ए, असमान फिनिश सतह या फिर अनइवन सरफेस फिनिश आएगी अगर आप क्रॉस फाइलिंग करते हैं, विकर्ण फाइलिंग करते हैं, तो डायगोनल फाइलिंग करते हैं। Which chisel use to remove excess metal from welded joint and casting, welded joint और कास्टिंग से अतिरिक्त धातु को हटाने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है? तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा। एक सौ चौबीसवें क्वेश्चन पर आ चुके हैं, राइट आंसर बड़ा ही सरल है, ऑप्शन ए फ्लैट छेनी का प्रयोग करेंगे। एक सौ पच्चीसवां क्वेश्चन आपके सामने और इस वीडियो का फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन होगा ये, आपको ध्यान से बताना, इसका इसका आंसर आप लोग बताएंगे। इस फाइल का नाम क्या है, स्पेशल फाइल आपके सामने है और इस फाइल का नाम क्या है आपको बताना है। एक सौ पच्चीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शन कौन सा यहाँ पर राइट आंसर है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, rotary file, tinker file, barrette file या क्रॉसिंग फाइल। इसका आंसर आप लोग दोगे मुझे छठवीं जो वीडियो अपलोड होगी उसमें। फ्रेंड दो दिन में एक वीडियो हम लेकर आ ही रहे हैं। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, और अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है वह भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। पच्चीसवें क्वेश्चन, एक सौ पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी तक आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप पर आ जाएँ, तो नीचे लिंक आपको मिल ही जाएगी। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि आपको सबसे पहले ऐसी नोटिफिकेशन की वीडियो सबसे पहले हम ही प्रोवाइड करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।